हेलो एवरीवन, मैं नीलम तिवारी आप सभी का Magnet Brains में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहाँ पर आपको किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री अवेलेबल करवाए जाते हैं। और अब हम आपको जो टॉपिक पढ़ाने वाले हैं वो है संख्यावाचक शब्दाः, जो आपका पाठ है उसमें ही एक बहुत महत्वपूर्ण ये टॉपिक है। बच्चे भले ही इसको छोड़ देते हैं लेकिन इसका प्रयोग बहुत आता है, इसलिए हम आपको इसका प्रयोग बता रहे हैं। अच्छा, जब अपना प्रयोग इसका है, अब आप कहोगे कि मैडम अभी तो हमने संख्याएं याद की हैं, संख्या तो चलो हमने याद कर ली, आपने सिखाई, लेकिन अब आप इनके हमें शब्द रूप भी करवाओगे तो बहुत सरल है, आसान है। जैसे कि हमने शब्द रूप आपको आगे आपने अगर पढ़े होंगे अकारांत आकारांत, जब हमने उनको आपको अच्छे से याद करवा दिए हैं तो ये तो केवल एक से दस तक की संख्याएं हैं, ज्यादा है ही नहीं। तो चलिए हम आपको बताएं। अच्छा, इनका प्रयोग भी आता है, ऐसा नहीं है कि केवल हम आपको ऐसे केवल याद करवाने की दृष्टि से करवा रहे हैं, इनका प्रयोग भी होता है। प्रयोग होता है हमारे पाठों में, हमारे जब हम वाक्यों में प्रयोग करते हैं या संस्कृत जब हिंदी से संस्कृत परिवर्तित करते हैं, संस्कृत से हिंदी में हम अपना परिवर्तन देखते हैं, तो उनमें ये प्रयोग आता है। नहीं आता होता तो हम बताते नहीं आपको, एक एक चीज महत्वपूर्ण है इसलिए आपको सिखा रहे हैं। तो जैसे कि आपको ये तो हमने बताया कि एक को, ये जो आपको बता रहे थे ना कि पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग, एक से जो चार तक की गिनती होती है, कौन सी, एक से चार तक की जितनी भी गिनती होती है उनमें वो एक, जैसे हमारी संख्या एक है तो वो स्त्रीलिंग, पुल्लिंग और नपुंसकलिंग तीनों के लिए उसके रूप अलग-अलग बनेंगे, ये आपको बताया ही था। ऐसे ही चाहे दो हो, एक, दो, तीन और चार, ये ऐसे हैं जिसको एक को भी पुल्लिंग के लिए एकः कह दिया जाएगा, स्त्रीलिंग के लिए एका और नपुंसकलिंग के लिए एकम कह दिया जाएगा। दो को क्या कह दिया जाएगा, देखिए अब यहाँ पे लिखे भी हैं तो यहीं से बता देते हैं। तो एक एका एकम, जबकि हिंदी में हम इसको क्या कहते हैं, एक। संख्या में गिनती क्या होती है हमारी, एक। स्त्रीलिंग में उसको कहते हैं एक, और उस सॉरी पुल्लिंग में कहते हैं एक, स्त्रीलिंग में कहते हैं एका और नपुंसकलिंग में कहते हैं एकम। ऐसे ही हमारा द्वौ हुआ, तो द्वे होता है, वैसे तो मूल शब्द होता है द्वे। द्वे शब्द का हमारा क्या बनता है, दो को कह देते हैं द्वौ पुल्लिंग के लिए, द्वे कहते हैं स्त्रीलिंग के लिए है और द्वे कहते हैं नपुंसकलिंग के लिए, अर्थात हमारा द्वौ द्वे द्वे। ठीक है, अब आप कहोगे इतना तक तो हमें समझ में आ गया, एक एका एकम तीन कर लिए, फिर दो की याद की तो टेबल हमने क्या द्वौ द्वे द्वे कर लिए। अब लेकिन कहेंगे आपको ऐसा लगेगा कि शब्द रूप जब हम याद करते हैं तो हम कैसे करते हैं कि ये जो बालक शब्द लिखा है, फिर हम इसको देखेंगे प्रथमा विभक्ति, और फिर प्रथमा विभक्ति के बाद टेबल कैसी बनी रहती है हमारे, टेबल रहती है हमारी इस, इस प्रकार से कि एक वचन, द्विवचन और बहुवचन, द्विवचन और बहुवचन, है ना। फिर हम कहते हैं कि प्रथमा विभक्ति में बन जाता है हमारा बालकः, बालकौ और बालकाः। इसी प्रकार से देखते हैं हम, ये इस प्रकार से हमारे रूप बनते हैं, है ना। अब आपको क्या याद रखना है, आपको ये ध्यान रखना है कि बहुत देखिए सरल चीजें हैं, इनके रूप बनाना कोई कठिन नहीं है। बस इतना है कि हर लिंग के लिए अलग बनते हैं, लेकिन वो भी केवल चार तक बनते हैं, बाकी सबके नहीं बनते हैं। और ये भी याद रखिएगा कि संख्या जो हमारी एक है, यानी जैसे बालक है, बालक के तो इक्कीस रूप बनते हैं, लेकिन जो हमारी संख्या एक है उसके केवल एक वचन में सात रूप ही बनते हैं। हाँ, लेकिन ये जरूर है कि वो लिंग बदल लेते हैं इसलिए इक्कीस बन जाते हैं, सो वो बात अलग है। लेकिन अगर कहें जैसे बालक के रूप देखा जाए तो बालक जैसे ही ये हमारे बिल्कुल समान बन जाते हैं। जैसे बालक बनता है बालकः, तो ये बन गया एकः, बालकम सो ये हो गया एकम, बालकेन सो हो गया एकेन। अब यहाँ जरूर परिवर्तन होता है कि यहाँ चतुर्थी विभक्ति में बालक बनता है बालकाय, लेकिन ये बनता है एकस्मै। फिर कहते हैं बालकात तो ये हो गया एकस्मात्, बालकस्य तो हो गया एकस्य, और कहा बालके तो ये हो गया एकस्मिन। तो ये बालक जैसे ही हमारे रूप हो गए कि नहीं हो गए, बालक जैसे रूप बन गए एक के। अब लेकिन ये नहीं होगा कि एक का द्विवचन भी बन जाए, भाई एक संख्या तो एक ही रहेगी, द्विवचन तो नहीं, ऐसे थोड़ी ना कहेंगे एक एकौ एकाह कह दे, ऐसा कहेंगे क्या भाई? एक क्या दो हो सकता है, बहुत सारे हो सकते नहीं, संख्या तो एक ही है ना। तो एक जो बनता है वो सिर्फ एक वचन की ही इसमें हमारी टेबल बनती है, एक वचन के ही रूप में एक बनता है। लिंगों के लिए अलग अलग बनेगा, वो बात अलग है। ऐसे दो जो संख्या होगी वो सिर्फ द्विवचन वाली टेबल बनेगी। जैसे हम कहते हैं ना बालकौ, बालकौ, तो ये हमारा हो जाएगा द्वौ, द्वौ, बालकाभ्याम, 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 तो हो गया द्वाभ्याम, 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 बालकयोः, बालकयोः, तो ये हो गया द्वयोः, द्वयोः, पूरा बालक जैसा बना द्विवचन का। लेकिन ये नहीं होगा कि द्वौ को एक वचन में उठा के हम लिखें द्वह, द्वौ, द्वाह, इस प्रकार से करें, नहीं, दो तो दो ही रहेगा। इसीलिए संख्या जो हमारी दो होती है उसका जब शब्द रूप बनता है तो वो सिर्फ द्विवचन वाली टेबल ही हम इसमें प्रयोग करते हैं। एक के लिए एक वचन, एक वचन के केवल रूप लगते हैं, यानी एक वचन वाले सुबंत प्रत्यय लगते हैं। दो वाली संख्या में केवल हमारे द्विवचन वाले सुबंत प्रत्यय लगते हैं और तीन और चार में हमारे बहुवचन वाले। तीन और चार की जब आपको टेबल बनाई जाएगी, जब आपको शब्द रूप बनाने अभी हम सिखाएंगे, उनके लिए बहुवचन के ही रूप आते हैं। ऐसा नहीं होगा हम इसको कहें त्रयः त्रौ और त्रयाः इस प्रकार से बनाए, नहीं, ऐसा नहीं होगा कि तीन एक वचन में आ सकता है। एक बात बताओ, तीन लड़के एक में समाहित हो सकती है क्या? तीन लड़कियां एक लड़की बन सकती है क्या? नहीं बनेगी ना। जादू थोड़ी ना है जो तीन मिलके एक बन जाए, ऐसा होगा क्या? नहीं होगा ना। तो तीन तो तीन होगी ना, यानी एक एक रहेगा, दो दो रहेंगे और तीन तीन रहेंगे, चार चार रहेंगे। तो एक एक वचन में रहेगा, दो द्विवचन की टेबल में रहेगा और तीन और चार बहुवचन की टेबल में रहेंगे। ऐसा नहीं कि उनका कोई हमारा एक, उनके भी कोई वचन बनते हो, नहीं, वो खुद ही संख्या है, संख्या को ही तो वचन कहते हैं। तो एक संख्या को तो एक ही कहेंगे ना, समझ गए। अच्छा, आप कहो कि ये टेबल से हमें कंफ्यूजन हो रही, तो भाई ये टेबल किस लिए बनाई है? स्त्रीलिंग, पुल्लिंग और नपुंसक लिंग को बनाने बताने के लिए बनाई हुई है, ठीक है। तो चलते हैं, अभी हमने बालक जैसे बताए, बालक जैसे समान रूप बन रहे हैं, कहाँ पे परिवर्तन हुआ? केवल एक इसमें और एक इसमें, बाकी के एक और बालक एक ही जैसे बन गए, तो बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं आई। अब हम करते हैं, चलिए अब हम देखते हैं स्त्रीलिंग के। तो स्त्रीलिंग के जैसे ये बालक के जैसे समानता से बना, अब ऐसे ही ये बालिका जैसा बन जाएगा। जैसे बालिका तो एका, बालिकाम एकाम, बालिकया एकया, बालिकायै तो एकस्यै, बालिकया बालिकयाः तो एकस्याः, बालिकयाः तो बालिका, बालिकायाः, बालिका कया नहीं होगा, काया बढ़िया की मात्रा बनी रहेगी, बालिकायाः तो एकस्याः, बालिकायाः एकस्याः, बालिकायाम तो एकस्याम। लीजिए बिल्कुल हमारे कैसे बालिका जैसे बन गए। बस यहाँ पे क्या परिवर्तन हुआ, बालिका यही कर रहे थे तो उनके बाद में का के बाद में सा का आगमन हो गया, बस बाकी पूरा का पूरा जैसा का तैसा बालिका जैसे बन गए एक के। अब कहें नपुंसक लिंग में चले तो नपुंसक लिंग को तृतीया से सप्तमी तक के मिला लो तो बिल्कुल पुल्लिंग जैसे, एकेन एकस्मै एकस्मात् एकस्य एकस्मिन्, बिल्कुल बराबर है। बस यहाँ पे क्या हुआ, जैसे फल के बनते ना, फलम फले फलानी, तो एक वचन में फलम प्रथमा विभक्ति में भी फलम बनता है और द्वितीय विभक्ति में भी फलम बनता है, तो एक भी बन गया एकम एकम, फलम फलम एकम एकम, ठीक है। लीजिए शब्द रूप हो गए। कौन सी बड़ी बात निकली, कोई बड़ी बात थी क्या इसमें?
बिल्कुल नहीं थी, बिल्कुल भी नहीं थी। अगर आपने हमारे, हमने जो आपको शब्द रूप याद करवाए हैं, अगर उनके दो या चार भी अगर कर लिए, पूरे भी नहीं करे तो दो या चार भी कर लिए ना, तब भी आपको ये सब चीजें बिल्कुल आसान हो जाएंगी। बालक के कर लेंगे, इसके याद हो जाएंगे, ठीक है। अच्छा, अब चलते हैं हम दो पे। अभी प्रयोग बताएंगे कि इनका प्रयोग कहाँ करना है आपको। पहले सब अपनी संख्याओं के पहले रूप समझ लें, फिर इसके बाद प्रयोग बता देंगे कि देखो इनका यहाँ प्रयोग होता है, तो दिमाग में फिट हो जाएगा कि क्यों याद कर रहे थे हम। अब कहा द्वौ बालक, चलिए पुल्लिंग को बालक जैसा बना लेते हैं, इसको बालिका जैसा बना लेते हैं और इसको फल जैसा बना लेते हैं। तो बालकौ बालकौ द्वौ द्वौ, बालकाभ्याम बालकाभ्याम बालकाभ्याम, तो द्वाभ्याम द्वाभ्याम द्वाभ्याम, बालकयो बालकयो, तो द्वयो द्वयो बन गया। अब बालिका जैसे बनाइए द्विवचन की संग, बालिका की द्विवचन की टेबल याद कीजिए, बालिके बालिके बालिकाभ्याम बालिकाभ्याम बालिकाभ्याम, तो वही बन गया द्वे द्वे द्वाभ्याम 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 द्वयो द्वयो। इन दोनों के समान ये ये षष्ठ यहां से लेके यहां तक के पूरे समान, देख लीजिए जरा, द्वाभ्याम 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 द्वयो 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 सब समान है ना। अपन को बालिका के करना है, बस अपन को बालक बालिका के कहाँ देखना है, केवल प्रथमा और द्वितीया में। जैसे बालक बनता है बालकौ बालकौ द्विवचन में, और बालिका बनती है बालिके बालिके, फल बनता है फले फले। लीजिए हो गई टेबल याद, कोई दिक्कत आई बताइए? नहीं आई हो तो बताओ। भ्याम भ्याम लगाना है तृतीया चतुर्थी पंचमी में, तो हर एक शब्द रूप में लगा तो रहे हो, तो इनमें द्वा शब्द में लगा दीजिए। यो यो लगा रहे हो षष्ठी सप्तमी में तो लगा दीजिए, हो गया। क्या दिक्कत आई? आई दिक्कत? नहीं आई। अभी तीन में भी अपन चलते हैं। तीन में क्या करेंगे, बहुवचन वाली टेबल याद रखेंगे। बालक के जैसे बहुवचन में क्या बनता है हमारा, बालक को देखेंगे अब, बालक का बहुवचन में बालक वाला देखना है, लेकिन कौन सा बहुवचन वाली टेबल देखनी है अपन को। तो क्या बन जाएगा, जैसे बालक बनता है बालकाह, लेकिन यहां बना त्रयः, यहाँ पे त्रयाह नहीं बना, क्या बना त्रयः, क्योंकि ये तीन अपने आप में बहुवचन है, इसीलिए इसमें जैसे बालक को हम जरूर बहुवचन बनाने के लिए क्या कह देते हैं, बड़े आ की मात्रा विसर्ग लगा देते हैं, क्योंकि बालक अकेला अगर लिखेंगे, बालक को अकेला लिखोगे तो, तो ये एक वचन ही बताएगा, बहुवचन बनाने के लिए भाई कुछ तो परिवर्तन बनाना पड़ेगा, इसीलिए बड़े आ की मात्रा विसर्ग लगा देते हैं। लेकिन तीन तो अपने आप में ही कैसा है, बहुवचन है, भाई दो से अधिक होता है तो वो बहुवचन में पहुंच जाता है, तो ये तो वैसे ही अपना कैसा है बहुवचन है, इसीलिए सिर्फ विसर्ग लगा दिया, खत्म काम, बन गया त्रयः प्रथमा विभक्ति में। विभक्तियां क्यों लगाई जा रही हैं उनका रुक जाइए, थोड़ा सा अपना धैर्य बनाए रखिए, अब पता चल जाएगा कि क्यों विभक्तियां याद करवा रहे हैं। फिर आते हैं द्वितीय विभक्ति पे। अब जिसमें लिखा है जैसे बालक बनता है बाल, बालकम बालको बालकान, तो तीन शब्द भी हमारा क्या बनेगा, बालकान जैसा त्रीन ना ले लिया अकेला तो ना इसमें लगा दिया, तो जैसे बालकान बनता है ऐसे ये त्रय शब्द भी हमारा बन गया त्रीन, ठीक है, जो तीन आता है वो त्रीन से आ गया, ठीक है। फिर कहते हैं अब आइए अपनी तृतीया विभक्ति पर। तृतीया विभक्ति में ये परिवर्तन क्या होता है, इसमें भी ही लग जाता है। जैसे बालक तो तृतीया विभक्ति बहुवचन में अगर देखा जाए तो क्या बनता है, बालकैः बनता है, राम बनता है रामैः, बालक बनता है बालकैः। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा परिवर्तन ये होता है कि यहाँ पर भी ही आ जाता है, जो कि हमने आकारांत में सिखाया था आपको। आकारांत के जब शब्द रूप सिखा रहे थे, आकारांत, इकारांत, ईकारांत, उकारांत, सब में बता रहे थे कि हमारा जो तृतीया विभक्ति, जो भी तृतीया विभक्ति बहुवचन में जब रूप बनते हैं तब क्या बनते हैं, भी ही भ्यः भ्यः नाम सु, बहुवचन की ऐसी टेबल याद करवाई है। तो यहाँ पे भी वही बनना है, देखिए भी ही भ्यः भ्यः नाम सु, भी ही भ्यः भ्यः नाम सु, भी ही भ्यः भ्यः नाम सु हो रहा है। बस परिवर्तन क्या हो रहा है, यहाँ लगना है त्रि, ये तो भाई अपने बिल्कुल समान चलनी ही है, इन्हें तो कुछ परिवर्तन होना नहीं है। पुल्लिंग और नपुंसकलिंग बिल्कुल एक जैसे चलने हैं, प्रथमा और द्वितीया को छोड़ दो, ये हमारे रह गए। तो इसमें क्या हो गया कि ये जो त्रि शब्द है, यहाँ तो त्रि त्रि रहा, यहाँ तिस्र हो जाएगा। त्रि का जो क्या हो जाएगा, तिस्र, तिस्र त्रिस्र तिस्र, ठीक है। अंतिम प्रत्यय वही रहे, भी ही भ्यः भ्यः नाम सु, ये लगे त्रि में, ये लगे तिस्र में, किसमें लगे, तिस्र में। तो ये अपने तीन के रूप हो गए। अब चलते हैं अपन चार पर। चार के कैसे बनते हैं, चत्वारः, फिर से लीजिए बालक जैसे, बालकः जैसे, बालकाः बहुवचन में बनता है, तो ये बन गया चत्वारः, क्योंकि चार अपने आप में बहुवचन है, इसलिए बड़े आ की मात्रा लगाने का कोई जरूरत नहीं है। फिर क्या कहा, चतुरः, देखिए चत्वारः चतुरः, चतुर, ठीक है, चतुर शब्द यहाँ पे मिल गया, ठीक है। आगे देखते हैं चतुर्भिः, भी भ्यः भ्यः नाम सु, पे क्या हो गया, चतुर्भिः चतुर्भ्यः चतुर्भ्यः चतुर्नाम चतुर्षु, सब में वही टेबल हमारी बहुवचन वाली चल रही है, कौन सी, भी ही भ्यः भ्यः नाम और शु, सब में एक जैसी टेबल चल रही है, कोई दिक्कत आ रही है? नहीं होनी चाहिए, क्योंकि भी भ्या भ्या नाम सु हमें एक जैसी टेबल सभी बहुवचन में लगानी है। बस आगे की चीजें याद रखनी है। ये कहेंगे चतु और र आगे लगा देंगे, चतुर भी, चतुर्भ्य चतुर्भ्य चतुर्नाम चतुर्षु। यहाँ क्या हो जाएगा, जैसे तिस्र हो गया, ये हो जाएगा चतस्त्र, चतस्री चतश्री चतुश्री चतश्री। केवल चार में परिवर्तन है, क्यों, कौन से स्त्रीलिंग वाले में परिवर्तन है, बाकी नपुंसक और पुल्लिंग एक जैसे चल रहे हैं, चल रहे हैं। प्रथमा द्वितीया को छोड़ दीजिए तो बाकी देखिए चत्वारी चत्वारी, ये तो इसमें भी समान हो गया। यहाँ चत्वारः चतुरः, ये चतस्त्रः चतस्त्रः, यानी जो चतुः शब्द है वो कैसा बन गया, चतस्त्रः चतस्त्रः, चत शब्द आ गया उस पे आगे, ठीक है। इस प्रकार से ये हमारे तीन और चार के हो गए। फिर इसके बाद आती है पंच पे, तो पांच छह सात आठ, तीन से लेके दस तक के जितने भी शब्द रूप बनेंगे सब में बहुवचन वाली टेबल ही लगनी है। बहुवचन वाली तृतीया से तो बिल्कुल याद ही रख लीजिए, भी ही, भ्यः, भ्यः, नाम और सु, जिसमें ये वाला श या रा लिखा हुआ है उसमें ना की जगह णा लगा देना, बाकी के सब में आपको नाम लगा देना है, ठीक है। र या श के होने पे जो ना है वो णा में बदल जाता है बस, ठीक है। तो पंचनाम, षण्नाम, सप्तनाम, अष्टानाम, नवानाम, दशनाम, पंचशु। अब ये हो जाएगा हमारा पंचशु, षट्सु, सद, अच्छा इसको षट्सु भी कहते हैं और षटशु भी कहते हैं, सप्तसु, अष्टसु, नवसु और दशसु, ठीक है। अब ये तो हमने बता दी आपको टेबल। अब इसके बाद में अब सिखाएं इसका प्रयोग। प्रयोग कहाँ करोगे, ये सबसे बड़ी बात है। अब हम हर संख्या का आपको प्रयोग बता दे रहे हैं। जैसे कि अगर कोई वाक्य होता है, कोई वाक्य होता है जिसमें क्या लिखा हुआ होता है कि चार बालकों के लिए, चार बालकों के लिए माता ने भोजन बनाया, ठीक है। अब यहां पर कर्ता कौन है? माता। माता ने भोजन बनाया। अब हम इसका कर लेंगे बाद में काम, ठीक है। अभी हमें क्या संख्या सीखनी है। अब यहां हम देखेंगे कि चार शब्द तो ठीक है, चार को तो हम परिवर्तित कर ही देंगे बालक के हिसाब से पुल्लिंग में, लेकिन कहीं ऐसा तो नहीं है कि बालक में कोई विभक्ति वाला चिन्ह लगा हो, कोई कारक का चिन्ह लगा है क्या? बालक के साथ में क्या कोई कारक का चिन्ह है? कारक के चिन्ह कौन से? ने, को, से, के द्वारा, के लिए, से अलग होने वाला, काकी के या मैं पर कोई चिन्ह दिख रहा है आपको? बताइए, दिख रहा है? बालकों के साथ में दिख रहा है आपको के लिए।
और के लिए कहां पे चिन्ह मिलता है, किस कारक का चिन्ह होता है? कर्ता का चिन्ह ने, कर्म का चिन्ह को, करण का चिन्ह के से, के द्वारा, और संप्रदान का चिन्ह के लिए। संप्रदान का चिन्ह क्या होता है? के लिए, और संप्रदाने चतुर्थी, यानी बालक में संप्रदान के हिसाब से, क्योंकि बालक के लिए के साथ में है, अर्थात बालक संप्रदान बन गया, और संप्रदाने चतुर्थी, संप्रदान में चतुर्थी विभक्ति लगाएंगे तो बालक संप्रदान में चतुर्थी विभक्ति युक्त कैसा बनता है? बालक बनता है बालकाय। एक बालक होता तो बालक के लिए तो क्या कहेंगे? बालकाय। लेकिन कह रहे हैं अब एक बालक नहीं है, यहां तो चार बालक हैं। बालक कितने हैं? चार। तो बालक का अब रूप चतुर्थी विभक्ति का एक वचन ना लगा के हम लगाएंगे बहुवचन वाला, तो क्या बनेगा? बालकाय, बालकाभ्याम, बालकेभ्य। चतुर्थी विभक्ति में बालक कैसा बनेगा यहां बता देते हैं, ठीक है, कैसे बनेगा? बालकेभ्यः। अब यहां पे अपन ने कर दिया बालकेभ्यः, बालक को बता दिया कि बालक में के लिए, केभ्य शब्द में बता दिया कि बालक में के लिए का अर्थ निकल रहा है, बालक में चतुर्थी विभक्ति लगी है। तो अब जो चार संख्या है, चार संख्या भी जो यहाँ पे कारक होगा उसी विभक्ति की यहाँ पे ये बनाई जाएगी। जैसे अगर हमारे बालक में चतुर्थी विभक्ति लग रही है, बालक में कौन सी विभक्ति लगा रहे हैं हम? चतुर्थी विभक्ति लगा रहे हैं, तो यहाँ पर तो यहाँ पर जो चार संख्या है इसमें भी आपको चतुर्थी विभक्ति लगानी पड़ेगी। तो जैसे बालकेभ्यः बना हुआ है तो चतुर्थी विभक्ति का पुल्लिंग वाला चतुर्भ्यः यहाँ पे हमें लिखना पड़ेगा। चार संख्या के लिए क्या लिखना पड़ेगा हमें? चतुर्भ्यः, चतुर्भ्यः बालकेभ्यः। समझ गए आप कि जो विभक्ति, अब देखिए हम यहीं पे आपको प्रयोग करना सिखाई दे रहे हैं। जैसे कहा कि एक बालक ने, एक बालक विद्यालय गया, एक विद्यालय पुस्तक पढ़ता है, तो बालक के साथ में अगर एक जुड़ा हुआ है और अगर वो उसमें प्रथमा विभक्ति लगी है तो हमारे <clears throat> तो फिर हमारे एक संख्या में भी आपको प्रथमा विभक्ति वाला एक लेना पड़ेगा। अगर बालक में आपके पास लगा हुआ है कि एक बालक को देखा, एक बालक को पढ़ाया, तो बालकम में अगर द्वितीय विभक्ति है तो उसके साथ में जो एक लगा हुआ है उसमें भी आपको द्वितीय लगानी पड़ेगी। अगर कहा एक बालक के द्वारा पाठ पढ़ा गया, तो बालक के द्वारा को दर्शाने के लिए अपन ने बालकेन लिखा, तो उसमें जबकि ऐसा नहीं होगा एक के द्वारा बालक के द्वारा, भाई वाक्य लिखा होता है तो कैसे लिखा हुआ होता है, हम सबके साथ में आपको दिखाई देते हैं। एक बालक ने। अब अगर बालक में ने लगा हुआ है तो बालक में ने के लिए हम कौन सी लगाएंगे? प्रथमा विभक्ति। तो एक में भी प्रथमा विभक्ति लग जाएगी हमारी एक। अगर बालक में को लगा हुआ है, बालक को, तो अगर <clears throat> एक बालक को, तो बालक में अगर हमने लगाया बालकम, को का अर्थ बताने के लिए बालकम, तो एक भी बन जाएगा हमारा एकम, द्वितीय विभक्ति वाला एकम। अगर हमने कहा एक बालक के द्वारा, बालक के द्वारा, तो फिर के द्वारा का अर्थ बताने के लिए बालक में लगाएंगे तृतीया विभक्ति, तो बालक बन जाएगा हमारा बालकेन। तो एक जो संख्या इसके साथ में लगी है, ऐसा नहीं होगा कि एक में भी लगा हुआ हो ने, एक में कोई चिन्ह नहीं दिखेगा, संख्या में आपको कोई चिन्ह नहीं दिखेगा, लेकिन संख्या को आपको वही विभक्ति लगानी पड़ेगी जिसकी संख्या वो बताई जा रही है। विशेषण हमेशा, क्योंकि संख्या कैसी बनती है, विशेषण बनती है, और हमने आपको नियम बताया है, बार बार बोलते हैं कि विशेषण हमेशा विशेष्य जैसे बनते हैं। जो विभक्ति जो विभक्ति बालकम में लगी हुई है, विभक्ति अगर बालक में द्वितीय है तो उसकी संख्या या उसके विशेषण या उसका जो भी विशेषण बन रहा होगा उसमें भी द्वितीय विभक्ति लगाई जाएगी। यहाँ अगर बालकेन बन रहा है तो उसके संग में अगर एक बालक के द्वारा लिखा हुआ है, क्या लिखा है? एक बालक के द्वारा, एक में के द्वारा नहीं लगा है लेकिन बालक में तो लगा है। और एक शब्द किसकी विशेषता बता रहा है? बालक की बता रहा है, तो भाई वो किसका विशेषण है? बालक का। तो बालक में तृतीया, तो एक में भी तृतीया ही लगानी पड़ेगी। आप लिखेंगे एकेन बालकेन, एकेन बालकेन। ऐसे ही आपने देखा होगा लिखा हुआ होता है एकस्मै बालकाय, यानी एक बालक के लिए। कैसे? बोले एक बालक के लिए। अब बालक में के लिए था तो हमने चतुर्थी विभक्ति से बना दिया बालकाय, तो उसमें जब हमने एक को दर्शाना है तो अगर इसमें चतुर्थी विभक्ति है तो इसके साथ में लगा हुआ जो एक है वो भी चतुर्थी विभक्ति वाला एकस्मै आएगा। ऐसे ही अगर बालकात के साथ में एक लगाना है कि एक बालक से दूर गया, एक बालक से मैं दूर चला गया, तो हो जाएगा एकस्मात् बालकात। एक बालक का घर, तो बालक के साथ में काकी के लगा है तो बालक को हम बनाएंगे षष्ठी विभक्ति में बालकस्य, तो एक जो संख्या है वो भी बनेगी। भाई बालकात के साथ में अगर लगाओगे आप एक संख्या को तो आपको एकस्मात् लगाना पड़ेगा। बालकस्य अगर लिख रहे हैं हम और यहां लिख रहे हैं एक बालक का घर, तो बालक में का का अर्थ लगाना है तो आप बालक में षष्ठी विभक्ति लगाएंगे तो क्या बन जाएगा? बालकस्य लिख जाएगा। और उसमें जो एक लगा हुआ है वो कहेगा कि जो विभक्ति इसी में है वो मुझ में लगा दो, तो एक में भी षष्ठी विभक्ति लग जाएगी और ये बन जाएगा हमारा एकस्य, एकस्य बालकस्य। समझ गए? ऐसे ही आपने देखा होगा लिखा होता है एकस्मिन ग्रामे। आपको बहुत ज्यादा आपने कभी-कभी जब कहानियां पढ़ते हैं तो उसमें क्या लिखा रहता है? एकस्मिन ग्रामे। तो भाई क्यों लिखा होता है? क्योंकि ग्रामे शब्द में, ग्राम शब्द में सप्तमी विभक्ति लगी है और हम उसको क्या कह रहे हैं? एक गांव में। हिंदी उसकी क्या निकलती है? एक गांव में। तो गांव में तो मैं का अर्थ बताने के लिए हमने सप्तमी विभक्ति लगा दी, ग्रामे बना दिया। लेकिन एक में कौन सी विभक्ति लगाओगे? क्या एक ही लिख दोगे? बोले नहीं, जो विभक्ति गांव में लगी है वही इसमें लगा दीजिए। तो सप्तमी विभक्ति लग के क्या बनता है? एक, एकस्मिन। तो ये बन जाएगा हमारा एकस्मिन ग्रामे। अब जब एकस्मिन आप पढ़ोगे तो कहोगे एकस्मिन सप्तमी विभक्ति में आता है, वो किसका विशेषण बनना है? गांव का। क्यों? क्योंकि गांव में सप्तमी विभक्ति थी, मैं का अर्थ निकल रहा था, इसीलिए मैं का अर्थ वाला एक ही लिया गया। विशेषण हमेशा विशेष जैसा बनता है। अब आपको समझ में आया? अब हम जरा हम आपको बोलते जाएंगे, समझते जाइएगा। जैसे हम कहेंगे एका बालिका, एक लड़की, एक बालिका को, तो कहेंगे एकम बालिकाम। अगर बालिकाम है तो एकम लिखना पड़ेगा। एक, अब कहेंगे एकया बालिकया, एक बालिका के द्वारा, तो कहेंगे एकया बालिकया। बालिका यही, तो एक बालिका के लिए, एक लड़की के लिए, तो आप कहेंगे एकस्यै बालिका यही। ठीक है, अब कहेंगे एक बालिका से अलग होने वाला पंचमी, तो कहेंगे बालिकया, तो कैसी? एकस्याह बालिकया, एकस्याह बालिकया। और एकस्याम बालिकायाम, बालिका पर लाल कपड़े बहुत सुंदर लगते हैं, लड़की पर सफेद कपड़े या लाल कपड़े या काले वस्त्र बहुत अच्छे लगते हैं, तो कहेंगे एकस्याम बालिकायाम, एक लड़की पर, लड़की में पर होने पे एक में भी पर लग गया। ठीक है, एकम फलम, एकम फलम, एकेन फलेन, एक एक कहेंगे एकस्य, एकस्मै फलाय। फलाय शब्द में यहाँ पे चतुर्थी विभक्ति में परिवर्तन होता है, हर एक में देखिएगा। तो जैसे अपने चतुर्थी विभक्ति में बालकाय बनता है, ये बनता है एकस्मै। कहेंगे एकस्मै बालकाय, एकस्मात् फलात्, एकस्य फलस्य और एकस्मिन फले। ठीक है, अब ये सब अब आपको समझ में आ रहा है कि कहाँ पे जोड़ी जाएगी। और अब अगर संख्या अगर एक नहीं है, एक नहीं है, लिखा है दो बालक, दो बालक खेलते हैं तो कहेंगे द्वौ बालकौ। दो बालकों को दिया तो कहेंगे द्वौ बालकौ, दो बालकों को पढ़ाया तो कहेंगे द्वौ बालकौ। बालकाभ्याम लिखा हुआ है तो उसके संग में अगर लेकिन आपको बताना है कि दो बालकों के द्वारा, दो बालकों के लिए या दो बालकों से, तो आप क्या कहेंगे? द्वाभ्याम बालकाभ्याम, द्वाभ्याम बालकाभ्याम, द्वाभ्याम बालकाभ्याम। दो बालकों का घर, दो बालकों पर, तो आप कहेंगे द्वयो बालकयो, द्वयो बालकयो। समझ रहे हैं कि जो हमारे विशेषण संज्ञा शब्द में जो विभक्ति होगी उसका विशेषण, विशेष्य शब्द में जो विभक्ति होती है विशेषण भी उसी विभक्ति का लग जाता है और संख्याएं हमारी विशेषण का काम करती हैं। अब आगे चलिए, एक दो तीन चार की बात हो गई। अब जैसे हम कहें कि दस लड़कों के लिए, क्या कहें? दस लड़कों के लिए। अब चार से लेके दस तक की गिनती हमारी, तीन से लेके सॉरी पांच से लेके जो दस तक की गिनती है वो कैसी होती है? तीनों लिंगों के लिए समान होती है। तो अब इसमें तो और ही ज्यादा अच्छी बात हो गई, इसमें तो हमें अलग-अलग याद भी नहीं रखना है। तो हम क्या, जैसे कहा हमने कि दस लड़कों के लिए या दस लड़कियों के लिए भोजन बना या दस कन्याओं के लिए, दस मित्रों के लिए घर भोजन बना, तो हम कहेंगे दस, ये लिखा है दस मित्रों के लिए। अब मित्र शब्द में क्या लगा है? चतुर्थी के लिए लगा हुआ है, अर्थात इसमें हमें चतुर्थी विभक्ति लगाना पड़ेगा। तो हम यहां लिखेंगे, <clears throat> जैसे हम फलाभ्याम लिखते हैं तो मित्र हो गया हमारा मित्रेभ्यः, क्या बन गया? मित्रेभ्यः, क्योंकि यहाँ मित्र ना एक है ना दो है, यहाँ तो दस है, यानी बहुवचन का रूप बनेगा, बनेगा मित्रेभ्यः। अब मित्रेभ्यः में अगर मित्र में चतुर्थी विभक्ति है तो इसकी जो संख्या दस है उसमें भी आपको चतुर्थी विभक्ति का दशभ्यः लिखना पड़ेगा। क्या लिखना पड़ेगा आपको? दशभ्यः मित्रेभ्यः। समझ गए आप? जो विशेषण में, जो विशेष्य शब्द में विभक्ति होगी वही उसकी संख्या में विभक्ति लगा देंगे, इसलिए ये आपको शब्द रूप हमने याद करवाए हैं। ठीक है, इस तरह से ये संख्या के शब्द रूप हमने आपको बनाना सिखाए। सरल होते हैं, कोई बड़ी कठिन बात नहीं होती, उनका प्रयोग कहाँ होता है ये भी हमने आपको बता दिया। संख्या सामने लिखी हुई हो और जैसा विशेष्य सामने हो उसी जैसा रूप परिवर्तित उस संख्या का कर दीजिएगा। यानी अगर हमारे बालक शब्द में पंचमी विभक्ति है तो उसके संग में संख्या अगर एक दो तीन चार या कोई भी लगी हुई है तो आप उसका उसमें भी पंचमी विभक्ति लगा देंगे उस संख्या में भी। ठीक है, तो इनका प्रयोग यहाँ होता है। समझ में आई बात?
जब संस्कृत परिवर्तन करना सीखेंगे आप हिंदी से संस्कृत में, तब अगर कहीं पे संख्या वाला शब्द आ गया तब आप गलत नहीं करेंगे, उसको सही लिखेंगे, ठीक है। अच्छा, इसी के साथ में एक और हमारा टॉपिक आता है पूर्णवाचक शब्द। कौन सा आता है? पूर्णवाचक। पूर्णवाचक क्या होते हैं? जैसे अभी तक हमने आपको संख्या कौन सी सिखाई सिखाई एक दो तीन चार से लेके दस तक की सिखा दी। अब इसी में पूर्ण पूर्णवाचक हम आपको सिखा देते हैं कि जैसे कि आपको कहते हैं कि मैंने कक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त किया, मैं दूसरे नंबर पर आया, मैं तीसरे स्थान पर आया, मैं चौथे स्थान पर आया। तो अगर अब आप कहोगे, जैसे मैं के लिए प्रयोग किया और हमने कहा कि मैं मैं कक्षा में प्रथम आया या मैं दौड़ में प्रथम आया, मैं प्रथम कक्षा में पढ़ता हूँ, मैं पहली कक्षा में पढ़ता हूँ, तो इनके लिए क्या आप क्या फिर से क्या एकः लिखोगे, एकम लिखोगे, एकाह लिखोगे, क्या लिखोगे? क्योंकि प्रथम शब्द लिखा है। इसको संस्कृत में कैसे बनाएं? तो इसके लिए इन्हीं को कहा, कहा जाता है पूर्णवाचक संख्या। जैसे एक को हम क्या कहते हैं, पहले स्थान को क्या कहते हैं? प्रथम। पुल्लिंग के लिए कहेंगे प्रथमः बालकः, पहला बालक, प्रथमा बालिका, पहली लड़की, प्रथमम मित्रम, पहला मित्र। अब कहेंगे दूसरा, जो हम हिंदी में उसको कहते हैं, देखिए हम अब इसको हिंदी में लिख देते हैं जिससे कि आपको और बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि ये प्रथम शब्द किसके लिए प्रयोग होता है, पहला। इसको हम कहते हैं दूसरा। अब इसको एक नहीं कहते हैं, दो नहीं कहते हैं। जब इसको हिंदी में भी पहला कहते हैं तो संस्कृत में इसको हम एक कह सकते हैं क्या? नहीं कहेंगे ना। जब इंग्लिश देखिए, हिंदी में कहते हो पहला, इंग्लिश में कहते हो फर्स्ट, तो क्या संस्कृत में उसको एक बोल दोगे क्या? नहीं कहोगे ना, क्योंकि एक को वन और एक कहा जाता है अपने हिंदी और इंग्लिश में। जब हिंदी इंग्लिश में दोनों को अलग कहा जा रहा है तो एक बात बताइए, फिर ये जो पहली संख्या होगी, पहला जो स्थान होता है, ऑर्डर का जो क्रम होता है, उसको क्या एक कहोगे? नहीं कहोगे ना। क्या कहोगे उसको? प्रथमः। लेकिन लड़की अगर प्रथम आएगी तो कहोगे प्रथमा बालिका, और अगर मित्र हमारा पहले नंबर पे आओगे तो कहोगे प्रथमम मित्रम। अब इसके बाद कहते हैं दूसरा को कहते हैं द्वितीय। क्या कहते हैं? द्वितीय। लड़की अगर दूसरे नंबर पे आएगी तो आप कहोगे द्वितीया बालिका, यहाँ पे कहोगे आप द्वितीयम मित्रम। तृतीय तीसरा, तृतीय हमारा अब कौन? बालकः, तृतीया बालिका, तृतीयम हमारा मित्रम। चतुर्थ बालका यानी चौथा, इसको कहते हैं हम पांचवा, ठीक है। फिर अब आते हैं तो क्या कहेंगे इसको? चतुर्थः, चतुर्थी और चतुर्थम। कहते हैं पंचमः, पंचमी, पंचमम। अच्छा, एक बात आपने देखी है जरा, आपने जब कभी हम हिंदू कैलेंडर की बात कर रहे हैं, जब बच्चों जब आप अपनी मम्मी से सुनते होगे तो कभी-कभी मम्मी आपको कहती होंगी ना कि आज तो गणेश चतुर्थी है, कहते हैं। कभी-कभी आपने मम्मी के नाम मम्मी से सुना होगा, आप कहते होगे, मम्मी कहती होंगी आज तो संतान सप्तमी है, कहते हैं आज तो हल षष्ठी है, आज तो आप मम्मी कहेंगी आज तो त्रयोदशी है, कहती हैं आज तो चतुर्दशी है। तो एक बात बताओ, आप चतुर्दशः क्यों नहीं कह रही हैं, चतुर्थः क्यों नहीं कह रही हैं, पंचमः क्यों नहीं कह रही हैं? वो इसलिए नहीं कह रही हैं क्योंकि ये जो प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी और जो पंचमी शब्द है वो किसके लिए वो प्रयोग कर रही हैं? तिथि। तिथि छोटी की मात्रा स्त्रीलिंग है, इसीलिए तिथि के लिए जब आप पहली तिथि, दूसरी तिथि, तीसरी, जो पहले के साथ में जो पहला दूसरा लगा रहे हो उसी को दर्शाने के लिए कहा जाता है प्रथमा तिथि है, आज द्वितीया तिथि है, आज तृतीया है, आज चतुर्थी है, आज पंचमी है, है ना। और नपुंसक लिंग होता, तिथि थोड़ी ना नपुंसक लिंग है, ना तो तिथि जो शब्द है ना ही पुल्लिंग है ना नपुंसक लिंग है, इसलिए उसके लिए पंच ये वाले शब्द आते हैं, है ना। तो ये हो गया हमारा प्रथमः प्रथमा प्रथमम, द्वितीयः द्वितीया द्वितीयम, तृतीयः तृतीया तृतीयम। बस सेम वही है जैसे बालक में सब में विसर्ग लगता है, बालिका में बड़े आ की मात्रा लगती है और नपुंसक लिंग में हमारा माहलंत लग जाता है। ऐसे ही षष्ठः षष्ठी, अब षष्ठा को क्या कहेंगे? छठवां, जो कहते हैं ना छठवां है आज, छठवां। फिर कहते हैं सातवां, है ना, फिर कहते हैं आठवां, तो वहां शब्द लगा देते हैं नववां, वो कहते हैं दसवां। तो क्रम को दर्शाया जाता है ना, तो यहाँ पे भी षष्ठः सप्तमः अष्टमः नवमः दशमः। अब तिथि के लिए वही कौन सा, छठवीं लड़की, छठ छठवें नंबर की लड़की, तो कहेंगे षष्ठी हमारी कौन सी बालिका, है ना, सप्तमी बालिका, अष्टमी बालिका, नवम नवमम हमारी बालिका और दसवीं हमारी कौन हो गई, सॉरी इसमें ये थोड़ा उलट फेर हो गया है, यहाँ पे आएगा नवमी और वहां आएगा नवम, ठीक है, उलट फेर कर लीजिएगा, और दशमी और ये हो जाएगा हमारा दशमम, ठीक है। इस प्रकार से ये होती है हमारी पूर्णवाचक संख्या पूरी, ठीक है। अच्छा, अब और ये सारे वीडियोस आपको हमारी Magnet Brains वेबसाइट पे आराम से मिल जाएंगे। गूगल टैब पे जाएंगे, लिखेंगे magnet brains dot com, enter करेंगे, वेबसाइट पेज ओपन हो गया। और यहाँ पे आपने जैसे क्लास को क्लिक किया तो 7th class के सब्जेक्ट्स आ गए। संस्कृत व्याकरण पे गए तो यहाँ पे संस्कृत व्याकरण का पेज ओपन हो गया। यहाँ आप देखेंगे तो आपको चैप्टर वाइज वीडियोस मिल जाएंगे।
अच्छा, जिस चैप्टर को क्लिक करेंगे उसका वीडियो आपके सामने आ जाएगा। जैसे कि पूरी लिस्ट पूरी नहीं खुलती है, इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि जो चैप्टर पढ़ना है सिर्फ उसी के वीडियो पे सीधे सामने से आराम से पहुंच सकते हैं। और सबसे बड़ी बात यह भी पता रहेगा कि हर एक पार्ट में हमने कितने टॉपिक आपके लिए करवाए हैं। ये क्लियर हो जाएगा तो पढ़ना आसान हो जाएगा, पढ़ना आसान हो जाएगा तो सीख जल्दी जाएंगे संस्कृत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नए पार्ट को शुरू करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।